हेलो साथियों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आप सभी को सबसे पहले सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। बिल्कुल काफ़ी लंबे समय के बाद मैं वापस आपसे जुड़ा हूँ और जैसा कि कुछ समस्याएं थी उस वजह से मैं आपको वीडियो उपलब्ध नहीं कर पाया हूँ। अब वापस से अपन अच्छे से स्टार्ट करने वाले हैं। तो आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ आपसे रिट का जो एग्ज़ाम हुआ था आपका एल टू वाला, जिसमें सिंधी लैंग्वेज का जो आपका पेपर था, ठीक है, उसके बारे में अपन चर्चा करने वाले हैं। इसमें rajasthan GK आपकी जो पूछी गई थी, जो कि आपका जो पेपर हुआ था, जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ एक मार्च 2023 को इसका पेपर आपका हुआ था और एल टू वाला आपका ये पेपर था। तो बढ़ते हैं सीधे ही क्वेश्चन की ओर। इसमें लगभग 40 क्वेश्चन rajasthan GK से पूछे गए थे, 40 या 50 आपके, तो उन्हीं क्वेश्चनों को अपन हल करने वाले हैं। जैसा कि देख लेते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। मैं अच्छे से थोड़ा आसानी से आपको दिख सके ऐसी विजुअलिटी बना देता हूँ। ये सवाल आपके सामने, गागरोन किला स्थित है, आपको बताना है। तो गागरोन का किला कहाँ स्थित है? तो आप सभी को पता है कि गागरोन का किला आपका झालावाड़ में स्थित है, बिल्कुल आपको याद रखना है, ठीक है। गागरोन का किला आपका जल दुर्ग का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है राजस्थान में, ठीक है। ये जल दुर्ग की श्रेणी का एक अच्छा उदाहरण है। गागरोन का किला जो इसका निर्माण डोड परमारू द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया भाई? डोड परमारू के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था, ठीक है, आपको बिल्कुल याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा। पशु पक्षी एवं प्राकृतिक सौंदर्य का चित्रण किस चित्र शैली की प्रमुख विशेषता रही है? तो आप सभी को पता है कि जो पशु पक्षियों की जो प्रमुख शैली है वो कौन सी शैली है? तो बिल्कुल मैं आपको बता दूं, आपकी बूंदी चित्र शैली का संबंध आपके पशु पक्षी शैलियों से रहा है, ठीक है। और शिकार शैली की अगर बात करें तो कोटा शैली को शिकार शैली के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। पशु पक्षियों का जो प्राकृतिक सौंदर्य का जो चित्रण हुआ वो बूंदी चित्र शैली के अंदर हुआ। कौन सी में? बूंदी चित्र शैली के अंदर हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पीठीरा गीत कद गाई जाए, यानी जो पीठी के गीत होते हैं वो कब गाए जाते हैं, ये आपको बताना है। ब्याह में, जैलम में, मृत्यु पर, जड़ूले पर। तो इसका जो तीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल शादी के अवसर यानी ब्याह के अवसर पर आपके पीठी के गीत गाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस, कौन सा पेट्रोलियम उत्पादन स्थल बाड़मेर जिले में स्थित नहीं है, ये आपको बताना है। मंगला, गोटारू, भाग्यम और ऐश्वर्या। तो फोर्थ का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी गोटारू, ठीक है। ये गोटारू आपका जैसलमेर के अंदर पड़ता है। कहाँ पड़ता है? जैसलमेर के अंदर पड़ता है। ये बाड़मेर में स्थित नहीं है। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैन कवि समय सुंदरी रचना नी है, यानी सवाल क्या पूछा है, जैन कवि जो समय सुंदर उनकी कौन सी रचना नहीं है, ये सवाल पूछा है। तो देख लेते हैं इनकी कौन सी रचना नहीं है। मरगावती रास, नल दमयंती चौपाई, पद्मिनी चरित्र चौपाई, सीताराम चौपाई। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फाइव का ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, पद्मिनी चरित्र चौपाई। ये आपके जो जैन कवि है सम, समय सुंदर की रचना नहीं है। बाकी जो तीन रचनाएं आपकी बची है ये जैन कवि समय सुंदर की ही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भीलों के कमरे के बाहर स्थित बरामदे यानी गैलरी को कहा जाता है, क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। तो इसका जो बिल्कुल आपका सही आंसर हो जाएगा डहलिया, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन अगले, बड़े शानदार सवाल इसमें आपके पूछे गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, सेवन आपके सामने है। जनगणना 2011 जनगणना के अनुसार कौन से जिले में एसटी महिला साक्षरता न्यूनतम है, ये आपको बताना है। तो आठ का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सेवन का जो है, sorry guys sorry sorry, seven का जो आपका सही आंसर होने वाला वो पाली नहीं होगा, सिरोही होगा भाई। एसटी की जो न्यूनतम साक्षरता जो पाई जाती है ना वो पाली नहीं सिरोही जिले में पाई जाती है, ठीक है। जनगणना 2011 के अनुसार ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन सी साहित्यिक कृति राजस्थान साहित्य री आदिकाल से संबंधित है, ये आपको बताना है। तो आठ का जो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, नेमिनाथ रास। ये जो है आपकी कृति ये राजस्थान साहित्य री आदिकाल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, 1938 में करौली प्रजामंडल की स्थापना किसने की? तो नौ का जो आपका सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल मैं बात करूं तो option number D Trilok Chand Mathur के द्वारा की गई। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। लोकनाट्य चारबेत निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित है, ये आपको बताना है। तो दसवें क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो चारबेत शैली का जो संबंध है वो आपके कौन से जिले से है, तो टोंक जिले से है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पीले पत्थरों से निर्मित सोनार किला किस जिले में स्थित है? तो सोनार का किला आप सभी जानते हो, सोनार का किला आपके जैसलमेर में स्थित है। कहाँ स्थित है? सो-, सोनार का किला जो है आपका बिल्कुल जैसलमेर के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन जो जैसा कि आपके सामने है, सिरोज में मृदा जिस जिले में मिलती है वह है झालावाड़, बारां, बाड़मेर, जयपुर। तो सिरोज में मृदा आपके कहाँ पाई जाती है? बड़ा अच्छा सवाल है, ठीक है। ऐसे सवाल ही अक्सर आपके गलत होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सिरोज में मृदा आपके जयपुर में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा संत राजस्थान रा नहीं है, यानी कौन सा जो संत है जिनका संबंध राजस्थान से नहीं है। तो थर्टीन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आखा जी, ठीक है। अखा जी जो है इनका संबंध राजस्थान से नहीं। संत पीपा का संबंध बिल्कुल राजस्थान से है, जाम्भोजी का संबंध भी राजस्थान से, लालदास जी का भी राजस्थान, राजस्थान से इनका संबंध है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। एशिया की सबसे बड़ी तोप जयबाण कहाँ रखी हुई है? कितना आसान क्वेश्चन है और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन से में? जयगढ़ में। कौन से किले में रखी गई है? वही जयगढ़ किले में। तोप का नाम भी जय से स्टार्ट है और किले का नाम भी जय से स्टार्ट है और ये जयगढ़ किला आपके जयपुर के अंदर पड़ता है। <clears throat> ग्रेनाइट, नाइस व शिस्ट चट्टानों के विखंडन से कौन सी मृदा का निर्माण होता है, ये आपको बताना है। तो 15 का जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा लाल पीली मृदा। कौन सी मृदा? लाल पीली मृदा का निर्माण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर किस मंदिर शैली से संबंधित है, ये आपको बताना है। तो 16 का जो आपको बिल्कुल सही आंसर होने वाला ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा गुज्जर प्रतिहार शैली। जामर कोटड़ा खाने किसके लिए जानी जाती है, ये आपको बताना है। तो जामर कोटड़ा खाने जो जानी जाती है आपके रॉक फास्फेट के लिए जानी जाती है। किसके लिए? ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और ये जामर कोटड़ा आपके कहाँ पड़ता है? तो बिल्कुल आपके उदयपुर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? उदयपुर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उदयशाही, अमरशाही और खंजरशाही क्या है, ये आपको बताना कि राजस्थान के आभूषण है, राजस्थान की बोलियां है, राजस्थान की पगड़ियों की शैली है, या सिक्कों के प्रकार है। तो इसका जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजस्थान की पगड़ियों की शैली है। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान की कौन सी बोली मध्य प्रदेश रा कई जिला में बोली जय? तो 19 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, मैं बात करूँ तो ऑप्शन नंबर डी मालवी जो है आपकी कौन सी बोली? मालवी बोली जो है ये बिल्कुल आपके मध्य प्रदेश के कई जिलों में भी बोली जाती है राजस्थान के साथ साथ। तो ऑप्शन नंबर डी उन्नीसवें का आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ऊंट की खाल पर स्वर्ण मीनाकारी कला क्या कहलाती है, ये आपको बताना। थेवा कला, उस्ता कला, छपाई कला या दाबू कला। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, थेवा कला। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, थेवा कला के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित गाय की नस्लों में से किसका मूल स्थान राजस्थान में माना जाता है, ये आपको बताना। थारपारकर, राठी, मालवी और गिर। अगर मैं इक्कीसवें क्वेश्चन की अगर बात करूं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राठी गाय। कौन सी गाय? राठी गाय, ठीक है। इसका मूल स्थान राजस्थान ही माना जाता है। निम्नलिखित में से राजस्थान में उगाई जाने वाली धान की किस्म नहीं है, कौन सी नहीं है ये आपको बताना है। ये सवाल बड़ा अच्छा था, जिनकी अच्छे से अच्छे तैयारी होगी ना एक बार वो भी इस सवाल में फंस जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा डीप सवाल पूछा गया। अगर आपको सारी किस्में याद है और वो किस्में जो राजस्थान में बोई जाती हैं तब आपका ये सवाल सही होता, अन्यथा आपको इस सवाल को स्किप करना पड़ता। तो बाईसवें की अगर मैं बात कर लूँ तो देखो रत्ना, बाला, ज्योति और गोविंद। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सी राजस्थान की किस्म नहीं है, तो इसमें मैं आपको बता सकता हूँ बिल्कुल इसका बाईस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो ज्योति जो है राजस्थान में उगाई जाने वाली धान की किस्म बिल्कुल नहीं है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर माना है फाइनल आंसर की में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चनों की तरफ। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, आसानी से आप देख सकते हो। आदिवासियों का कुंभ कहा जाने वाला बेणेश्वर मेला किस जिले में लगता है? तो तेईस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर है डूंगरपुर में लगता है। कहाँ लगता है? डूंगरपुर में। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखो बेणेश्वर धाम की जो स्थापना करी थी वो संत मावजी के द्वारा की गई थी और संत मावजी का जो संबंध था वो निष्कलंक संप्रदाय से था, बिल्कुल आपको याद रखना है। इनकी प्रमुख पीठ जो है वो साबला ग्राम डूंगरपुर में है और यही बेणेश्वर में तीन नदियों का संगम आपका बनता है, सोम, माही और जाखम। अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दूधवा खारा आंदोलन किस रियासत से संबंधित है? तो दूधवा खारा आंदोलन का जो संबंध है वो आपकी बीकानेर रियासत से भी। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बीकानेर रियासत से इसका संबंध है। अमर सागर पवन ऊर्जा परियोजना किस जिले में स्थित है वह आपको बताना है। तो अमर सागर का जो संबंध है आप सभी जानते हो कि जैसलमेर से। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संत मावजी किस संप्रदाय के प्रवर्तक हैं? तो जैसा कि मैंने ऊपर आपसे चर्चा कही थी, सवाल आपका बन चुका है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। संत मावजी का जो संबंध है वो निष्कलंकी संप्रदाय से है, बिल्कुल आपको याद रखना है।
देखो मैं बात करूँ ना संत मावजी के, देखो आपसे मैं बता देता हूँ, संत मावजी के जन्म की बात हो या संत मावजी की पीठ की बात हो या संत मावजी के मंदिर की बात हो, ये तीनों ही जो है जन्म, पीठ और मंदिर, ये आपके साबला ग्राम डूंगरपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है? साबला ग्राम डूंगरपुर में, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। जन्म भी इनका साबला ग्राम डूंगरपुर में है, पीठ भी इनकी साबला ग्राम डूंगरपुर में, मंदिर भी इनका साबला ग्राम डूंगरपुर में। अगला क्वेश्चन, कोटा के किस पॉलिटिकल एजेंट की हत्या अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान की गई थी? तो इसका जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा major Burton, option number A जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने, अमर चूनड़ी कहानी संग्रह रचनाकार हैं। तो 28 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल Narsingh Raj Purohit, option number A जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा भाई। अमर चूनड़ी कहानी का जो संग्रह का रचनाकार है वो कौन है? नरसिंह राज पुरोहित। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूनानी शासक मिनांडर के सिक्के किस सभ्यता से प्राप्त हुए हैं, ये आपको बताना है। तो इसका जो संबंध है बिल्कुल बेराट सभ्यता से, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उनतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? Option number C. Next अगला क्वेश्चन देखते हैं, कुर्जा पीपली गुगरी केवड़ा क्या है? तो थर्टी की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थानी लोकगीत है भाई, क्या है? राजस्थानी लोकगीत, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गुलाबी संग मरमर का खनन क्षेत्र है, तो थर्टी वन की अगर मैं बात कर लूँ तो थर्टी वन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बाबरमल, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और ये बाबरमल कहाँ पड़ता है आपको बताना है कमेंट करके, ठीक है। अगला क्वेश्चन, चिरमी राज्य के कौन से क्षेत्र में मिलती है, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल मैं बात करूँ तो थर्टी टू का जो सही आंसर हो जाएगा उत्तरी अर्ध शुष्क क्षेत्र में, ठीक है, यानी आपका हो गया गंगानगर हो गया, बीकानेर, हनुमानगढ़, ठीक है, यहाँ पर आपका मिलता है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, देख लेते हैं अपन अगला क्वेश्चन आपका क्या है। केसरी सिंह बारहठ चेतावनी रा चुंगटिया किसने संबोधित करने लिखा है, यानी किणने संबोधित करने लिखा है? तो थर्टी थ्री का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल option number B Maharana Fateh Singh, option number B जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। वागड़ पर्यटन सर्किट में सम्मिलित है, क्या पूछा अभी सम्मिलित है, तो चौंतीस का जो आपका सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल option number B Dungarpur Banswara, option number B जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंजाब रे अबोहर फाजिलका और भटिंडा क्षेत्र में राजस्थान री कौन सी बोली रो असर है? तो पैंतीस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी वागड़ी, बागड़ी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर होने वाला है, बांगड़ी बोली का असर है।
मालवा के किस शासक को परास्त कर कुंभा ने कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा महमूद खिलजी प्रथम, ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। The Sitabari fair mainly belongs to dash tribe, यानी सीताबाड़ी मेला मुख्यतः डैश जनजाति से संबंधित है। तो थर्टी सेवन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सहरिया जनजाति, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजस्थान में सीसा जस्ते का सबसे बड़ा निक्षेप कहाँ स्थित है? तो थर्टी एट की अगर मैं बात कर लूँ तो ऑप्शन नंबर ए सिंदेसर कला आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, सिंदेसर कला। और ये जो खान है ये आपके राजसमंद के अंदर पड़ती है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मराठा विजय का प्रतीक सरगासूली का निर्माण किसने करवाया था? तो सरगासूली का जो निर्माण करवाया था वो सवाई ईश्वरी सिंह के द्वारा करवाया गया। तो ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। भड़ला सोलर प्लांट राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल जोधपुर में स्थित है। कहाँ स्थित है? जोधपुर में। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी वन की मैं बात कर लूँ, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय रोवर बजरंग लाल ताखर राजस्थान के किस जिले से हैं? तो फोर्टी वन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सीकर से इनका संबंध है। अब देखो ये करंट का सवाल था, लेकिन सवाल यूँ बन सकता है कि रोवर बजरंग लाल ताखर कौन सा खेल खेलते हैं? तो बिल्कुल आपको बताना कमेंट करके कौन सा खेल और इनका संबंध कौन से जिले से, ये तो पूछ ही लिया था, सीकर से है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चनों की तरफ। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहे। नई शिक्षा नीति 2020 के तहत स्कूली शिक्षा को कितने स्तर पर बांटा गया है? तो 42 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल चार स्तरों पर बांटा गया। कितने स्तरों पर? चार स्तरों पर आपका बांटा गया है। बच्चों का अधिकार निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 किस दिन से लागू किया गया था? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा 43 का, बिल्कुल मैं बात करना चाहूँ तो 43 का आपका राइट आंसर हो जाएगा एक अप्रैल 2010। किस दिन को नीले आसमान के लिए स्वच्छ वायु दिवस के रूप में मनाया गया है? तो 44 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, सात सितंबर। विद्यालय प्रबंध समिति को एक माह में कम से कम डे सभा आयोजित करनी चाहिए। तो आपका 45 का जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल आपका option number A right answer हो जाएगा एक बार, है ना, वंस, केवल एक बार। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं।
निम्नलिखित गतिविधियों में से कौन सी मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन शहरी का भाग है, ये आपको बताना है। तो इसका अपन देख लेते हैं, ये आपका फोर्टी सिक्सवा सवाल है। फोर्टी सिक्स का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल मैं बात करना चाहूँ तो देखो रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग ये भी है, बावड़ियों का जीर्णोद्धार ये भी है, शहरी क्षेत्रों का वृक्षारोपण ये भी है, लोगों को परकोलेशन पिट के निर्माण के लिए प्रेरित करना ये भी है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी होगा, ये सभी चारों ही इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सी योजना राज्य सरकार द्वारा पूर्णतः वित्त पोषित नहीं है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो इसके 47 के अगर मैं सही आंसर की बात कर लूँ तो 47 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना का संबंध। ऑप्शन नंबर सी जो है ये पूर्णतः राज्य सरकार वित्त पोषित नहीं है, इसमें सेंट्रल का भी हिस्सा है। <clears throat> अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। हम्म फोर्टी एट, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, ये आपको बताना है। तो देखो चार चौमा चूरू, यही सुमेलित नहीं, चार चौमा जो है आपका कोटा के अंदर है, चूरू में नहीं है, बाकी सारे सुमेलित है। काला गोरा भैरव सवाई माधोपुर में है, बिल्कुल सही। बीजासन माता का मंदिर बूंदी में, बिल्कुल सही। धनोप माता का आपका भीलवाड़ा में, बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस वन्य जीव को दौसा जिले का शुभंकर घोषित किया गया है? तो 49 का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ठीक है, दौसा जिले का जो आपका शुभंकर है कौन है, तो बिल्कुल मैं बता दूं आपको खरगोश है। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पचासवें क्वेश्चन देख लेते हैं अपन। पचासवां क्वेश्चन आपका क्या है, तो पचासवां क्वेश्चन मैं देख लेता हूँ। उड़ान योजना के तहत, ठीक है, उड़ान योजना के तहत प्रति माह कितने सैनिटरी नैपकिन प्रदान किए जाते हैं, तो इसमें आपको उत्तर बताना है। तो देख लेते हैं इसका जो आपका सही आंसर होने वाला है कौन सा होगा, आठ, दस, बारह और चौदह। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बारह। ठीक है, बारह जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो मैं अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता हूँ। ये लो आपका अगला क्वेश्चन है फोर्टी फिफ्टी वन वाला, ठीक है। भारत ने सतत विकास के लिए 2030 के एजेंडे के लिए गोल फोर यानी एस डी जी फोर कब अपनाया था? तो 51 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2015 में अपनाया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 की किस धारा के अनुसार एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? तो 52 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा धारा छः, धारा छः के अनुसार भी ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। गोपाल सैनी निम्नलिखित में से किस खेल के लिए प्रसिद्ध हैं? तो इनका जो संबंध वो एथलेटिक्स है। अभी ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 54 की मैं बात करूं, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का केंद्र सरकार का अंश है। तो 54 में बिल्कुल केंद्र सरकार का जो अंश है वो 60% है और राज्य का कितना 40% है, बिल्कुल आपको याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये अगला क्वेश्चन है आपके सामने, ये राजस्थान में आरटीई नियम 2011 के अनुसार बालक को प्रारंभिक शिक्षा पूरे करने पर दिए जाने वाले प्रमाण पत्र का आधार क्या होगा? तो 55 का जो राइट आंसर माना है वो बिल्कुल अंतिम योगात्मक मूल्यांकन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पॉलिटिक्स है, राज्यपाल की उपलब्धियां और भत्ते भारित होते हैं। तो 56 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा राज्य की संचित निधि पर, किस पे? राज्य की संचित निधि पर। डी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। माँ बाड़ी संचालन योजना संबंधित है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा से, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा दादू पंथ से संबंधित नहीं है, ये आपको बताना है। तो 58 का अणभर वाणी का जो संबंध वो दादू दयाल से नहीं, बाकी अलग दरीबा का है, दादू खोल का है, नरैना का भी है। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका ए वाला होगा। अगले क्वेश्चनों की तरफ बढ़ जाते हैं। मैच करने, सुमेलित करना है, ठीक है। कौन सा क्वेश्चन है? 59 है आपके सामने, बिल्कुल देखते मिलाते हैं अपन, है ना। <coughs> निरंजनी संप्रदाय का जो संबंध है वो गाढ़ा से है। परिणामी का आपका पन्ना से हो जाएगा, गुदड़ का आपका शाहपुरा से हो जाएगा, राम से नहीं, नहीं गुदड़ का आपका दातड़ा से होगा, सॉरी वापस से बता देता हूँ मैं, गुदड़ का आपका दातड़ा से होगा और राम सनेही का आपका शाहपुरा से होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आरटी अधिनियम 2009 की कौन सी धारा में ये उल्लेख है कि प्रत्येक राज्य अपनी अपनी आरटी नियमावली बनाए? तो 60 का जो राइट आंसर हो जाएगा धारा 38, ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान पर्यटन विभाग द्वारा मारवाड़ उत्सव वर्ष 2022 को किस माह में आयोजित किया गया? तो 61 की अगर मैं बात करूं तो अक्टूबर में आयोजित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, विश्व विद्यार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो 62 की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, 15 अक्टूबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Sixty three, ease of doing business report 2022 में राजस्थान को किस श्रेणी में सम्मिलित किया गया था? तो 63 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आकांक्षी राज्यों के अंदर शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 64, विद्यालय के शाला प्रधान का विद्यालय प्रबंधक समिति में क्या पदनाम होता है? तो 65 का जो राइट आंसर हो जाएगा पदेन सदस्य सचिव, ऑप्शन नंबर बी जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 64 सॉरी, इसका जो राइट आंसर था ना ऑप्शन नंबर बी होगा आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी, हाँ सही है, कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, और आज का आखिरी सवाल है, फिर आपके लैंग्वेज के सवाल स्टार्ट हो जाएंगे सिंधी के। तो 2 अक्टूबर 2022 को केंद्र सरकार द्वारा जारी स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2022 में राजस्थान की रैंक ओवरऑल पोजीशन क्या थी? तो 65 का जो राइट आंसर हो जाएगा 8वीं थी। कौन सी रैंक लगी थी? 8वीं रैंक आपकी लगी थी। तो ये आपके rajasthan GK से रिलेटेड और शैक्षणिक मैनेजमेंट से रिलेटेड और राजस्थान पॉलिटी के और ज्योग्राफी के जो क्वेश्चन थे मैंने हल करवाए हैं। इसी तरह से अगली अपनी क्लास कंटिन्यू लगती रहेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में आप सभी साथियों के लिए एक नई क्लास के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।